जय हिंद, नमस्कार। मैं N K SINGHANIA, आप सभी को हमारे सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रीजनिंग का सेट नंबर 76 है और इस सेट में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ 22 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए रीजनिंग के सारे प्रश्न। एक पॉइंट में स्पष्ट कर दूँ, 18 फरवरी, 19 फरवरी, 20 फरवरी, 21 फरवरी को एग्ज़ाम नहीं हुआ था, फाइनली 22 फरवरी को एग्ज़ाम हुआ है। तो चलिए इस सेशन का आगाज़ करते हैं। और इसके पहले आप लोग अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके आप लोग यहाँ से जुड़ जाएं और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। और इसका पीडीएफ फाइल बिल्कुल फ्री आपको मिल जाता है टेलीग्राम पर, तो आप लोग वहाँ से ज्वाइन भी हो सकते हैं। तो आते हैं पहला प्रश्न पर। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, बहुत अच्छा प्रश्न है। इसमें बताना है कि उस श्रेणी की पहचान कीजिए जो अन्य से भिन्न है। अन्य से भिन्न वाला श्रृंखला आपको पहचान करना है। किस प्रकार से? ऑप्शन वन में ये सात का स्क्वायर उनचास हो गया, उनचास का स्क्वायर चौबीस सौ एक हो गया। इसमें इस प्रकार का लॉजिक है। ऑप्शन थ्री देखना भाई, जीरो पॉइंट दो है तो इसका स्क्वायर जीरो पॉइंट जीरो चार हो गया और जीरो पॉइंट जीरो चार का स्क्वायर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक छः हो गया। यानी कि सेम है, इसका लॉजिक इसका लॉजिक सेम है। अब नेक्स्ट ऑप्शन फोर में एक बटा टू का स्क्वायर एक बटा फोर होता है, एक बटा फोर का स्क्वायर एक बटा सोलह होता है। लेकिन ऑप्शन टू में देखना सत्ताईस का स्क्वायर इक्यासी नहीं होता है और इक्यासी का स्क्वायर दो सौ तैंतालीस नहीं होता है। इसलिए स्पष्ट है कि इस ऑप्शन में दी गई श्रृंखला में ऑप्शन वन, ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर का लॉजिक एकदम सेम है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन टू में दिया गया श्रृंखला यही यहाँ पे भिन्न हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, ब्लड रिलेशन का प्रश्न है। यदि बी और सी भाई हैं, बी और सी भाई हो गया, ये बी हो गया और यहाँ पे सी हो गया, यह भाई है। ए सी की बहन है, सी की बहन ए हो गई। ओ डी की पुत्री है, ओ डी की अभी कोई चर्चा नहीं इसलिए स्किप करता हूं। डी बी की पत्नी है, बी की पत्नी डी है, डी की पुत्री ओ है, तो डी की पुत्री ओ हो गई। ई ए की माँ है, ए की माँ ई हो गई।
और एफ की पत्नी है, यानी कि ई जो है एफ की पत्नी है, यानी कि एफ हस्बैंड हो गया ई का। तो इस प्रकार से यह बैठ गया है। अब यहाँ पर पूछा गया है प्रश्न में, तो ओ का एफ से क्या संबंध है? यह जो एफ है ओ को क्या कहेगा, क्या कहेगा? एफ का पुत्र बी है और बी का पुत्री है ओ, यानी कि पुत्र की पुत्री कहेगा। यह दिया गया है ऑप्शन नंबर थ्री में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, रैंकिंग का प्रश्न है। एक, एक सौंदर्य प्रतियोगिता में छह प्रतियोगी हैं, मॉडल क्यू मॉडल ए से लंबी है किंतु मॉडल ई से छोटी है। यहाँ पर केस वन में दिया गया है, केस वन में कि जो मॉडल क्यू है ए से लंबी है किंतु मॉडल ई से छोटी है। तो स्पष्ट है कि यहाँ पर सबसे लंबी तीनों में क्यू हो गया और उसके बाद सॉरी ई हो गया, उसके बाद क्यू हो गया और उसके बाद यहाँ पर ए हो गई, ये तीनों में। अब उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखना, मॉडल एक्स मॉडल ई जितनी लंबी नहीं है लेकिन मॉडल आई से लंबी है। तो यहाँ से ये भी स्पष्ट हो गया यह केस टू में कि ई लंबी है एक्स से और एक्स आई से लंबी हो गई, फिक्स है। अब next model F model I से लंबी है किंतु मॉडल क्यू से छोटी है। तो यहाँ से ये भी स्पष्ट यहाँ पे हो गया, ये केस थ्री में देखना कि जो क्यू है यह सबसे बड़ी हो गई और क्यू से छोटी एफ और एफ से छोटी आई हो गई, फिक्स। और देखिए यहाँ पर केस वन में दिया गया है कि जो क्यू है ई से छोटी है यानी कि क्यू से ई लंबी हो जाएगी। अब देखिए तीनों केस में ई ही बड़ा है, ई बड़ा है ना। और देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसकी लंबाई सर्वाधिक है, सबसे बड़ी लंबाई वाली कौन है, तो ई है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर जाने वाला है मॉडल ई। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर वन में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया है वेन डायग्राम का, फलों का रस, शीतल पेय और पेय पदार्थ। तो फिक्स है कि इसका फिगर बनने वाला है इस प्रकार से। यह पेय पदार्थ हो गया और इसके अंदर फलों का रस और शीतल पेय यहाँ पर हो जाएगा। यह दोनों के बीच नॉन का केस बनेगा। तो इस प्रकार से यह फिगर बनने वाला है। देखते हैं कौन से ऑप्शन में ऐसा फिगर दिया गया है, ऑप्शन नंबर फोर में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया है, ये एक्शन वाला प्रश्न है। राहुल किसी परियोजना का समय समाप्त होने में केवल दो दिन शेष हैं और उसने अभी तक अपनी परियोजना पर कार्य आरंभ मतलब कार्य करना आरंभ नहीं किया है। देखिए इसमें क्या है ना, मामला यहाँ पर क्या है कि राहुल की कोई एक परियोजना है, उसका समय सीमा अब समाप्त होने वाला है और उसमें मात्र दो दिन का समय बचा हुआ है और राहुल अभी तक उस परियोजना पर कार्य प्रारंभ नहीं किया है। तो इसके संदर्भ में कौन सा एक्शन लिया जा सकता है, यहाँ पर पूछा गया है। निम्नलिखित कार्यवाहियों के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। अब यहाँ पर एक्शन दिया गया है तीन, कौन सा एक्शन सही है देखते हैं। एक्शन नंबर वन दिया गया है, भविष्य में ऐसी समस्याओं से बचने के लिए उसे तुरंत समय प्रबंधन की कोई पुस्तक पढ़नी चाहिए। अच्छा भाई बताओ, ये गधा गलती कर दिया है, अब इसका परियोजना का समय समाप्त हो रहा है और यह कुछ भी काम नहीं किया, तो इसको अब सलाह यह दी जाएगी कि आप समय को सेविंग करने के लिए आप एक बुक को पढ़िए। ये तो साफ इनवैलिड हो गया, ये साफ इनवैलिड हो गया भाई, कॉमन सेंस, इसलिए यह तो एक्शन नहीं होगा, फिक्स है। उसके बाद नेक्स्ट नंबर टू, उसे अपने समय का कुशलतापूर्वक प्रबंधन करना चाहिए और बिना विलंब किए अपनी परियोजना को शुरू कर देना चाहिए। बिल्कुल इस प्रकार का एक्शन उसके अकॉर्डिंग लिया जाएगा। उससे कहा जाएगा कि अपने समय का कुशलतापूर्वक प्रबंधन करिए आप और बिना विलंब किए अपनी परियोजना को शुरू कर दीजिए, यानी कि इस प्रकार का उसके अकॉर्डिंग एक्शन लिया जा सकता है, इसलिए यह तो भाई सही है।
अब नंबर थ्री, उसे पहली अपनी परियोजना का लेआउट बनाना चाहिए, बिल्कुल, और फिर उस लेआउट का पालन करना शुरू कर देना चाहिए। बिल्कुल ये भी सही है, ये भी सही है। उससे कहा जाएगा कि आप सबसे पहले अपनी परियोजना का लेआउट बनाइए और उस लेआउट का पालन करते हुए आप कार्य को स्टार्ट कर दीजिए। तो इस प्रकार का भी एक्शन लिया जा सकता है, इसलिए ये भी सही है। तो भाई यहाँ पे सही कौन-कौन हुआ, नंबर टू और नंबर थर्ड। देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है। देखिएगा ऑप्शन में ऑप्शन वन तो नहीं होगा, ऑप्शन टू भी नहीं होने वाला है, ऑप्शन थ्री हो जाएगा कि करवाही टू और करवाही थर्ड है दोनों ही सही हैं, ऑप्शन फोर तो वैसे नहीं होने वाला है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर पूछा गया है, ब्लड रिलेशन का प्रश्न है। और देखिए ऐसा प्रश्न जब भी आता है मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि आप ऐसे प्रश्न को जुबान से करने का प्रयास करिए। प्रश्न क्या है, शिक्षक कक्ष में बैठी एक शिक्षिका की ओर इंगित करते हुए पाउलो ने अपने दोस्त से कहा, मतलब शिक्षक कक्ष में एक बैठी हुई है टीचर, उसकी ओर इंगित कर रहा है, कौन, पाउलो, और उसने इंगित करते हुए अपने दोस्त से बोल रहा है। अब भाई क्या बोल रहा है देखना, वह यानी कि शिक्षक मेरे भाई की, मतलब पाउले के भाई की बहन के पिता, यानी कि पाउले के पिता की बहन है, यानी कि पाउले के फुआ है। क्या इसमें कुछ भी है? कुछ भी नहीं है। अब देखिए प्रश्न क्या पूछा गया है कि उस शिक्षिका का पाउलो से क्या संबंध है, यानी कि जो पाउलो है उसको क्या कहेगा भाई, क्या कहेगा, फुआ कहेगा, यानी कि बुआ कहेगा, बुआ कह लो फुआ कह लो, बात सेम है। देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन नंबर फोर में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, ये भी ब्लड रिलेशन का प्रश्न है। There are six members in a family named A B C D E and F, यानी कि एक फैमिली में छह मेंबर हैं जिनका नाम इस प्रकार है A B C D E और एफ है। अब देखना भाई यहां से इसका लाइन स्टार्ट हुआ है। B is the wife of C, यानी कि जो बी है सी की पत्नी है, तो यहाँ पर बी हो गई और यह सी की पत्नी है, तो भाई सी क्या होगा, हस्बैंड हो गया बी का, कोई दिक्कत नहीं। Now A is the son of E, यानी कि जो ए है ई का पुत्र है। अभी ए ई का कोई चर्चा नहीं, इसलिए इसको escape. Next, E is the brother of C, यानी कि सी का भाई ई है, तो सी यहां पर है, सी का भाई ई हो गया। ओके, अब देखना इसके पिछला वाला line, A is the son of E, यानी कि ई का पुत्र ए है, तो देखो यहां पर ई का पुत्र यहां पर ए हो जाएगा, पुत्र कह लो या बेटा कह लो, बात सेम है। अब देखना उसके बाद D is the sister of A, यानी कि जो डी है वह ए का सिस्टर है, तो ए का सिस्टर यहाँ पे डी हो गई, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर देखना ये line, B is the daughter in law of F, यानी कि एफ का जो बी है डॉटर इन लॉ है, तो देखो इस केस में डॉटर इन लॉ का मतलब यह हो जाएगा बहू, पुत्र बहू है। कौन? बी, यानी कि फिक्स है कि सी के माता या पिता कौन है, एफ है, तभी ना एफ बी को कहेगा या कहेगी डॉटर इन लॉ, यानी कि पुत्र बहू। अभी एफ का लिंग फिक्स नहीं है कि ये माता है कि पिता है। अब देखना यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा गया है कि how is E related to D, यानी कि जो डी है ई को क्या कहेगा, यह डी ई को क्या कहेगा, भाई फिक्स है पिताजी यानी कि फादर, यह दिया गया है ऑप्शन फोर में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, ब्लड रिलेशन का प्रश्न है, सेम प्रश्न है, देखिएगा। क्लिनिक में एक लड़के के घाव को पट्टी कर रही नर्स से उसके सहकर्मी ने पूछा कि उस लड़के का उस नर्स से क्या संबंध है, यानी कि नर्स की एक सहकर्मी थी, सहायता करने वाला, उसने पूछ दी नर्स से कि बताइए कि आप जिसको पट्टी कर रही हैं इस लड़कवा का, आप में इसमें क्या संबंध है। तो अब नर्स जी यहाँ पे उत्तर दे रही हैं, मेरे मामा यानी कि नर्स के मामा और उस लड़के के मामा यानी कि लड़के के मम्मी के भाई के मामा यानी कि उसके मम्मी के मामा एक ही हैं, तो उस लड़के का नर्स से क्या संबंध है। भाई फिक्स है कि जो नर्स हैं उस लड़के को क्या कहे, पुत्र कहेगी, कन्फर्म है ना, यानी कि लड़का नर्स को क्या कहेगा, मम्मी कहेगा, फिक्स है। देखो ना इसको मैं कर देता हूँ सबका साथ सबका विकास, बहुत लोग डाउट भी यहाँ पे हो गए होंगे। देखना ये तो नर्स हो गई, नर्स के मामा और उस लड़के के मामा, यहाँ पे बॉय हो गया और बॉय के मामा। अब बताओ बॉय के मामा कौन होंगे? इसके मम्मी के जो भाई होगा वह होगा मामा, इसी को ना बोलेगा मामा जी, कंफर्म है ना। मामा के मामा यानी कि लड़का के मम्मी के जो मम्मी हैं और उसका भाई, तो भाई यह कौन होंगे? लड़कवा का मामा का मामा, कंफर्म एक ही है, यानी कि यह ज्यों का त्यों है, समान है। तो फिक्स है कि भाई नर्स यहां पर आ जाएगी, यानी कि नर्स है यह। तो भाई नर्स कौन हुई लड़का का? मम्मी हो गई, यानी कि नर्स बॉय को पुत्र कहेगी। तो इस प्रकार से यह सॉल्व हो गया है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड में करूंगा कि आप ऐसे प्रश्न को जुबान से ही करिए, फिगर बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो इसका उत्तर होने वाला है ऑप्शन थ्री, यानी कि पुत्र। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, अच्छा प्रश्न है यह, मिसिंग नंबर का प्रश्न है, लेकिन ये संक्रिया के बेस पर है। नीचे दिए गए समीकरण में यह एक सिंबल है, संक्रियाओं के एक निश्चित समूह को निरूपित करता है जो सभी समीकरणों में समान है। ओके, देखिए यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर भी सेम है, यहाँ पर भी सेम है। दिए गए पहले और दूसरे इक्वेशन के आधार पर संक्रियाओं की पहचान कीजिए और तीसरे समीकरण को हल कीजिए। अब देखना भाई ना, आपको पता करना है कि इसमें क्या हुआ है। इसमें क्या हुआ है कि इसके इक्वल पाँच छः ग्यारह लिखा गया है और इसके इक्वल दस आठ अठारह लिखा गया है। तो उसी प्रकार से इस ऑपरेशन को आपको परिपूर्ण यहाँ पे करना है। अब देखना यहाँ पर किस प्रकार का ऑपरेशन यहाँ पे हो रहा है। देखना, पहले मैं बात करता हूँ इस वाले को, यहाँ पर ये 25 हैं और यहाँ पर क्या किया जाए, और ये 36 हैं ताकि पाँच छः ग्यारह हो जाए। देखिए इसमें क्या किया है, 25 को वर्गमूल किया इस प्रकार से और फिर 36 का वर्गमूल किया और फिर यहाँ पे क्या किया है, पच्चीस के वर्गमूल किया यहाँ पर फिर, और प्लस छत्तीस का वर्गमूल किया। देखिए यहाँ पर तो पाँच हो गया और यहाँ पे छः हो गया, और देखिए यहाँ पर ये पाँच छः ग्यारह हो गया। तो इस प्रकार से देखिए आ गया ना, पाँच छः ग्यारह, देखिए आ गया। तो इस प्रकार का ऑपरेशन इसमें हो रहा है, लेकिन रुकना अभी आपको खुश नहीं होना है, क्योंकि यह ऑपरेशन इसमें भी फॉलो होना चाहिए, तब भाई खुशी मनाना। यहाँ पर सौ है और यहाँ पे चौंसठ है। अब देखना इसके लिए यहाँ पर तो सौ का निकालेंगे वर्गमूल और यहाँ पर चौंसठ का, और फिर सौ का वर्गमूल प्लस चौंसठ का, कोई दिक्कत नहीं। यह हो गया दस और आठ और दस आठ अठारह हो गया। देखिए आ गया है, एकदम सेम टू सेम आ गया है, दस आठ अठारह आ गया है। तो फिक्स है कि इसी प्रकार का ऑपरेशन करना पड़ेगा भाई, तो कर लो, क्या दिक्कत है, कर लो इसका ऑपरेशन। यहाँ पर ये देखिएगा, यहाँ पे कर देता हूँ, छत्तीस है तो यहाँ पर कर दो इसका वर्गमूल और ऐसे, और फिर इक्यासी है इसका कर दो वर्गमूल, और फिर इसको एक बार जोड़ दो इस प्रकार से। तो कितना आ गया, देखिए छः आ गया और यहाँ पे नौ आ गया और छः नौ पंद्रह आ गया। तो कितना आ गया है, छः नौ पंद्रह, यानी कि यहाँ पे छः नौ पंद्रह फिलअप होने वाला है। तो इस प्रकार से यह प्रश्न सॉल्व हो गया है। देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है। देखिएगा इसका ऑप्शन वन नहीं होगा, इसका टू होने वाला है, नौ छः पंद्रह। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है वेन डायग्राम का, इजी प्रश्न है, बच्चा वाला प्रश्न है। यह सर्किल दिखा रहा है होनेस्ट यानी कि ईमानदार, और यह सर्किल दिखा रहा है काइंड यानी कि दयालु को, और यह दिखा रहा है डॉक्टर को। आपको क्या बताना है कि वह चिकित्सक जो ईमानदार होने के साथ साथ दयालु भी है, मतलब तीनों में हो, कौन सा लेटर है जो तीनों सर्किल में हो। तो भाई यहाँ पर डी है, फिक्स है कि डी इसका राइट उत्तर होने वाला है, और डी दिया गया है ऑप्शन वन में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया है क्लासिफिकेशन का नॉन वर्बल से, और यहाँ पे बताना है कि कौन सा जो फिगर है यहाँ पर असंगत है। देखिएगा ध्यान से, एक लॉजिक यहाँ पे यूज होने वाला है, बच्चा वाला लॉजिक है। ऑप्शन वन में जो आकृति है ये त्रिभुज का एकदम सेम है, देखिए ऐसा ही आकृति, आकृति है सब में।
ऐसा ही है सब में। लेकिन ऑप्शन टू में आकृति ऐसा भी है और ऐसा भी है। उसी प्रकार से ऑप्शन थ्री में यहाँ पर भी आकृति ऐसा भी है और ऐसा भी है। ओके, उसी प्रकार से ऑप्शन फोर में भी आकृति ऐसा भी है और ये ऐसा भी है। तो फिक्स है कि यहाँ पर एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन वन, जो असंगत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका आकृति ओनली इस प्रकार से है, इस प्रकार से है। फिक्स। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर से क्लासिफिकेशन का। यहाँ पर ऑप्शन वन में शताब्दी है, दशक है, समय है, वर्ष है। तो फिक्स है कि यहाँ पर ये समय अलग हो जाएगा, ये शताब्दी, दशक और यहाँ पर जो वर्ष होता है यह सभी अवधि का सूचक है, इसलिए यह समय यहाँ पे अलग हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर से पूछा गया है, इक्वेशन वाला प्रश्न है, मिसिंग नंबर का। उस संख्या का चयन कीजिए जो पहले समीकरण में प्रदर्शित संबंध के आधार पर दूसरे समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। अब देखना इसमें एक्चुअली इसमें क्या किया गया है, ध्यान से भाई देखिए। ए यहाँ पर है, ए जो है एक सर्किल में है। अब देखिए यहाँ पर ए के पावर टू हो गया। जब एक सर्किल है ना तो एक में वन प्लस कर दिया गया तो दो हो गया, ए के पावर दो हो गया। ओके, उसके बाद अब देखना बी, बी में दो सर्किल हैं तो एक प्लस किए अपना मन से तो तीन हो गया। देखिए बी के पावर यहाँ पे तीन हो गया। ओके, उसी प्रकार से सी, सी में तीन सर्किल हैं तो यहाँ पे वन प्लस कर दिए तो चार हो गया। देखिए सी के पावर चार हो गया। बस सबको ऐड कर दिया गया है। तो इसी प्रकार से आपको इसमें काम करना है। कर दो, यहाँ पर क्या दिक्कत है। पहले यहाँ पे करता हूँ सिक्स का। देखिए सिक्स में दो सर्किल हैं तो सिक्स के पावर तीन हो जाएगा प्लस, और फिर उसके बाद तीन में तीन सर्किल हैं तो तीन के पावर चार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और देखिए दो में चार सर्किल हैं तो दो के पावर पाँच हो जाएगा। बस इसको यहाँ पे ऐड कर लो तो छः के पावर तीन दो सौ सोलह और तीन के पावर चार इक्यासी हो गया, और दो के पावर पाँच ये बत्तीस हो गया। अब इसको ऐड वैड करने के बाद यह तीन सौ उनतीस आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसका उत्तर क्या होने वाला है, तीन सौ उनतीस। और देखिएगा यह दिया गया है ऑप्शन फोर में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया है, स्क्वायर इसमें काउंट करना है कि कितना स्क्वायर है। देखिए स्क्वायर काउंटिंग करने का बस सिंपल सा कंसेप्ट होता है और ये कंसेप्ट तो सबको पता ही है। सबसे पहले आपको देखना है कि कितना इसमें कलम है और कितना इसमें रो है। देखिए मैं बात करता हूँ पहला मैं यहाँ पर कलम का, तो देखिए एक दो तीन चार। अब मैं देखता हूँ रो यहाँ पर, तो एक दो तीन चार सेम है। तो बस आपको क्या करना होता है कि इसको तिरछा तिरछी यहाँ पे गुना करो। देखिए चार में चार से सोलह हो गया, तीन में तीन से नौ हो गया, और फिर देखिए दो में दो से चार हो गया, और यहाँ पर एक का एक हो गया। तो ये गुना करके सबको ऐड करना होता है। तो सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस पाँच तीस हो गया। तो इस प्रकार से इस फिगर में टोटल तीस स्क्वायर हैं और, और देखिए तीस दिया गया है ऑप्शन थ्री में। तो जब भी स्क्वायर काउंटिंग करने का प्रश्न आए तो आपको इसी प्रकार से काउंटिंग करना होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर से पूछा गया मिसिंग नंबर का। ये भी अच्छा प्रश्न है, लेकिन दिमाग लग जाए तो बहुत इजी हो जाएगा। देखिए इसमें क्या किया है यहाँ पर, हाँ देखिए इसको कलम पर ध्यान देना, यह कलम, ओके। देखिए इसको ऐड कर दिया है, पंद्रह चार उन्नीस हो गया, उन्नीस छः पच्चीस हो गया। इसको ऐड करने पे पच्चीस आएगा। उसी प्रकार से इसको भी ऐड करने पर देखिए बारह नौ इक्कीस चार पच्चीस, ये भी पच्चीस हो गया। तो फिक्स है कि इसे भी ऐड करने पे भाई पच्चीस लाना ही है, एकदम कंफर्म है। तो देखो नौ छः पंद्रह हो गया, तो वाट के स्थान पर क्या पुट करूं कि पच्चीस आ जाए? सर जी दस पुट कर दीजिए, क्या दिक्कत है। तो पंद्रह दस कितना हो गया, पच्चीस हो गया। तो फिक्स है कि वाट के स्थान पे दस फिलअप होने वाला है। और देखिएगा दस दिया गया है ऑप्शन टू में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर से आ गया भाई, गर्दा हुआ है मिसिंग नंबर का प्रश्न। यहां पर किस प्रकार का पैटर्न यहां पे यूज हुआ है, देखिएगा इसमें क्या किया गया है, कुछ नहीं किया है। पांच का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर करके सबको ऐड कर दिया है। देखिए ऐड करने पर अड़तीस आएगा, लेकिन रुकना भी भाई, आपको खुश नहीं होना है, अभी देखना है कि इसमें फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसमें फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तब आपको खुश होना है। देखिएगा इसमें यहां पर पांच का स्क्वायर पच्चीस हो गया और यहां पर चार का स्क्वायर सोलह और एक का स्क्वायर एक हो ही गया, तो पच्चीस एक छब्बीस और छब्बीस सोलह बयालीस हो गया। फिक्स है कि पैटर्न एकदम सेम काम कर रहा है, इससे आप नहीं भी चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डायरेक्ट आते हैं इस पर।
तो भाई यहाँ पर क्या कर लेंगे, करो यहाँ पर सात का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, सात का उनचास हो गया, तीन का नौ हो गया, चार का सोलह हो गया। अब सबको ऐड करने पर, सबको ऐड करने पे कितना आएगा, सबको ऐड करने पे 74 आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस पैटर्न के माध्यम से इसका उत्तर क्या होने वाला है, 74 होने वाला है। और देखिएगा 74 दिया गया है ऑप्शन नंबर वन में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है कथन एंड निष्कर्ष। देखिए कथन दिया गया है मुसीबत में काम आने वाला ही सच्चा मित्र होता है। कथन में कहा गया कि जो मुसीबत में काम आता है वही सच्चा मित्र होता है। निष्कर्ष नंबर वन, जो व्यक्ति कठिन परिस्थितियों में आपकी सहायता करता है वह आपका मित्र होता है। बिल्कुल, देखिए यह जो लाइन है कथन के अकॉर्डिंग दिया गया है। कथन में तो भाई वही बात कहा गया है ना, मुसीबत मतलब क्या, कठिन विपत जब आए और उसमें कोई हेल्प करता है तो वही आपका सच्चा मित्र होता है। और उसी बात को यहाँ पर बढ़ा चढ़ाकर यहाँ पर लिखा गया है। तो बस यह तो भाई सही हो गया, कोई दिक्कत नहीं। नंबर टू, कभी आपके दुश्मनों का भी हृदय परिवर्तन हो सकता है और वे मुसीबत के समय आपकी मदद कर सकते हैं। कथन में कहीं पर नहीं कहा गया है कि दुश्मनों का हृदय परिवर्तन हो जाए तो वह भी दोस्त हो सकते हैं, कहीं पर मेंशन नहीं है कथन में, इसलिए बिना सोचे समझे यह गलत कर देना है भाई आपको। तो भाई यहाँ पे सही कौन है, निष्कर्ष नंबर वन। देखते हैं ऑप्शन का खेला, ऑप्शन वन तो नहीं होगा, ऑप्शन टू इसका हो जाएगा, केवल निष्कर्ष वन पालन करता है। ऑप्शन थ्री भी नहीं होगा और इसका फोर भी नहीं होने वाला है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, वेन डायग्राम का प्रश्न है। एक विशिष्ट भाषा संस्थान में अंग्रेजी और स्पेनिश भाषा के पाठ्यक्रम उपलब्ध थे। एक संस्थान है उसमें अंग्रेजी और स्पेनिश भाषा के पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं। कुछ छात्रों ने केवल अंग्रेजी में और कुछ छात्रों ने केवल स्पेनिश में दाखिला लिया। अब यहाँ पे मैं मान लिया कि यह पूरा सर्किल संस्था है और इस संस्था में दो भाषा का पाठ्यक्रम है, एक भाषा अंग्रेजी है और एक भाषा स्पेनिश है। समझना भाई एकदम प्यार से, तब बुझाएगा। कुछ छात्रों ने अंग्रेजी में और कुछ छात्रों ने केवल स्पेनिश में दाखिला लिया। देखिए अंग्रेजी और स्पेनिश में केवल का बात हुआ है, यानी कि इसके अंदर इस प्रकार से डायग्राम बन जाएगा। देखिए यह जो हो गया, यह इंग्लिश का हो गया, मैं मान लेता हूं इसको, और यह स्पेनिश का हो गया। यहाँ पर यह केवल हो गया सम, और यहाँ पर यह केवल हो गया, और देखिए यह तो बोथ हो गया, बोथ, देखिए बोथ आगे दिया गया है। इस संस्थान के छात्रों के एक समूह को इनमें से किसी में भी दिलचस्पी नहीं थी और अतः उन्होंने दाखिला नहीं लिया, यानी कि वह हट गया, कहा कि हम कोई भी सब्जेक्ट में हमारा दिलचस्पी नहीं है इसलिए हम दाखिला नहीं लेंगे। यानी कि देखिए यह अकेला यहाँ पर बैठ गया और बैठकर झाल पीट रहा है यहाँ पर। यह है दाखिला नहीं लेने वाला, दाखिला नहीं लेने वाला, आप समझ गए होंगे। आगे दिया गया है शेष छात्रों ने अंग्रेजी और स्पेनिश दोनों में दाखिला लिया। देखिए यह बोथ वाला जो मैं आपसे पहले कह रहा था यही हुआ है। तो इस प्रकार से यह बन गया है वेन डायग्राम। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्नलिखित तार्किक आरेखों में से कौन सा उपरोक्त स्थिति को सही ढंग से निरूपित करता है। तो भाई इस प्रकार से देखिए इसका फिगर बनने वाला है। और देखिए ऐसा फिगर किस ऑप्शन में दिया गया है, देखिए ऑप्शन टू में है, देखिए एकदम सेम फिगर है, इसलिए ऑप्शन टू इसका सही हो जाएगा। देखिएगा फिक्स है। अब आते हैं अगला प्रश्न पर। अगला प्रश्न एक बार फिर से पूछा गया मिसिंग नंबर। देखिए यहां पर सात है, यहां पर सात है, इसमें क्या किया है, कुछ नहीं किया है। नौ में चार से गुना किए छत्तीस हो गया और आठ में सात से गुना किए छप्पन हो गया। तो फिक्स है कि यहाँ पर छः आठ है तो इसमें गुना करेंगे तो फोर्टी एट होगा। और देखिए यहाँ पर एट का एट फिलअप हो गया तो यहाँ पर चार का चार फिलअप हो जाएगा और इसका चार ही उत्तर होने वाला है। यह दिया गया ऑप्शन वन में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न एक बार फिर मिसिंग नंबर, गर्दा गर्दा भइल बा एकरा में तो नाइन्टी फोर। देखिएगा इसमें क्या किया है यहाँ पर, ये तो देखो ये सबको यहाँ पे ऐड कर दिया है। नौ छः पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, ये तो अट्ठाईस हो गया। और फिर अंदर वाला, अंदर में सात चार है, इसका मल्टीप्लाई करने पर ये भी अट्ठाईस हो गया, तो ये दोनों सेम हो गया।
देखते हैं कि इसमें यह लॉजिक यूज हुआ है कि नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पर भी इसको पूरा ऐड करो यहाँ पर, तो देखिए ऐड करने के बाद यह भी 45 आएगा और देखिए अंदर का भी मल्टीप्लाई करेंगे नौ पच्चे पैंतालीस आ गया, यानी कि दोनों सेम हो गया। तो फिक्स है कि यही लॉजिक ये दोनों में अप्लाई हुआ है, तो कंफर्म ये भी हो गया कि इसमें भी यही लॉजिक अप्लाई हुआ होगा। तो यहाँ पे कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, इसको ऐड करते हैं पूरा, तो आठ छः चौदह, चौदह आठ बाईस और बाईस और पाँच ये सत्ताईस हो गया। यहाँ पर अंदर में तीन है और यहाँ पर वाट है, तो इसका मल्टीप्लाई करने पे सत्ताईस आना चाहिए। जब तीन है तो तीन में हमें नौ से मल्टीप्लाई करना होगा, अर्थात वाट के स्थान पे नौ फिलअप होगा। तो कंफर्म हो गया कि यहाँ पर फिलअप क्या होने वाला है, तो नाइन, और देखिएगा नाइन दिया गया है ऑप्शन नंबर थ्री में। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न पूछा गया है, कोडिंग का प्रश्न है, इजी प्रश्न है, इसको देखकर डरना मत भाई, कुछ नहीं है, हवा प्रश्न है। यहाँ पर क्वेश्चन है, देखिए इसको लिखा गया है इस प्रकार से, तो आपको बताना है कि आंसर को किस प्रकार से लिखा जाएगा। एक्चुअली इसमें लॉजिक क्या है ना, एक लेटर का एक कम और एक अधिक लिखा गया है। जैसे यहाँ पर Q है ना, तो देखिए Q को PR, यानी कि Q से एक कम तो P हो गया, Q से एक अधिक तो R हो गया। इसी प्रकार का लॉजिक है, तो आप कर लेंगे ना, कर लो यहाँ पर आंसर को। देखिए A है तो A से एक कम Z हो गया और एक अधिक B हो गया, N है तो एक कम M और एक अधिक O हो गया, S है तो एक कम R और एक अधिक T, W एक कम V एक अधिक X हो गया, E है एक कम D और एक अधिक F हो गया, R है तो Q S हो जाएगा। तो इस प्रकार से हो गया और यह दिया गया ऑप्शन फोर में। कहा ना इजी प्रश्न है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, श्लोक का प्रश्न है और यहाँ पर दिया गया है तीन स्टेटमेंट हैं और चार कंक्लूजन है, आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही है। देखते हैं इसको। पहला दिया गया है स्टेटमेंट, सभी शुक्र बुध हैं, यानी कि सभी जो वेनस हैं वह मरकरी हैं, यही ना। देखिए अगला दिया गया है कि सभी बृहस्पति शुक्र हैं, और देखिए आगे दिया गया कि सभी यम बृहस्पति हैं। तो देखो इसको किस प्रकार से बैठाया जाएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे करता हूँ यम, देखिए ये यम हो गया, सभी यम यह बृहस्पति यानी कि जुपिटर हो गया, ओके। और देखिए सभी जुपिटर वेनस हैं, तो यहां पर ये सभी जुपिटर यह वेनस हो गया, ओके। और देखिए सभी वेनस मरकरी हैं, तो यह सभी वेनस ये मरकरी हो गया। तो इस प्रकार से इसका बन गया वेन डायग्राम। निष्कर्ष नंबर वन, सभी यम बुध हैं, यम और मरकरी के बीच अल का केस बना है। देखिए यम यहां पर है और मरकरी यहां पर है, अल का केस बना है, बिल्कुल सही, ये तो सही हो गया। नेक्स्ट नंबर टू, कुछ यम बुध हैं यानी कि यम और मरकरी के बीच सोम का केस बना है। देखो भाई यहां पर तो अल का केस बना है, इसलिए ये गलत हो गया, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट नंबर थ्री, कुछ बुध बृहस्पति हैं यानी कि मरकरी और जुपिटर के बीच सोम का केस बना है। देखिए यहाँ पर मरकरी यह है और यह जुपिटर है, तो देखो यहाँ पर भी ये सोम का केस बना है, रिवर्स वाला है तो सोम का केस तो बन वही करेगा, इसलिए सही हो गया। उसके बाद नेक्स्ट नंबर फोर, सभी बृहस्पति बुध हैं, तो यह तो जुपिटर और यहाँ पर मरकरी में अल का केस बना है। देखिए यहाँ पर ये जुपिटर है और ये मरकरी है, यहाँ पर भी अल का केस बना है, इसलिए ये भी सही हो गया। तो भाई यहाँ पे सही कौन कौन है, वन, थ्री और फोर। देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है। इसका ऑप्शन इस प्रकार से है। देखिए ऑप्शन वन नहीं होगा, ऑप्शन टू भी नहीं होगा, थ्री भी नहीं होने वाला है, और देखिए इसका ऑप्शन फोर भी नहीं होगा, यानी कि इस ऑप्शन में कोई भी इसका उत्तर नहीं दिया गया है। तो भाई इसका ऑप्शन यहाँ पे मिस्टेक है और इसका एक्चुअली उत्तर क्या होने वाला है, केवल निष्कर्ष फर्स्ट, सेकेंड, सॉरी थर्ड है और फोर पालन करता है। इस प्रकार से इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए पूछा गया है, ये क्लासिफिकेशन का प्रश्न। यहाँ पर पेंसिल है, चौक है और यह पेन है और ये पेपर है। तो फिक्स है कि पेंसिल नहीं होगा, चौक नहीं होगा, पेन नहीं होगा, पेपर यहाँ पे विषम हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये भी पूछा गया है, कोडिंग का प्रश्न है, और यहाँ पर किस प्रकार का लॉजिक यहाँ पे यूज हुआ है, बस वही ज्यों का त्यों वाला इसमें यूज हुआ है। देखिए यहाँ पर कंप्यूटर को लिखा गया है इस प्रकार से और फोन को लिखा गया है इस प्रकार से, तो आपको बताना है कि मदर का कोड क्या होगा। इसको हल्का सा ध्यान से करिएगा, नहीं तो आप भाई फंस सकते हैं इसमें। देखिए सी के लिए यूज हुआ है तीन और ओ के लिए यूज हुआ है ग्यारह और एम के लिए यूज हुआ है नौ, पी के लिए बारह, ठीक है, और फिर देखिए यू के लिए यूज हुआ है छः और टी के लिए यूज हुआ है सात और ई के लिए यूज हुआ है दो और आर के लिए यूज हुआ है अठारह। तो इस प्रकार से यह हैं। अब देखना यहाँ पर ये फोन वाला में पी के लिए बारह, एच के लिए पाँच और ओ के लिए ग्यारह, ये तो फिक्स है। और देखना एन के लिए चौदह हुआ है और ई के लिए दो हुआ है। तो बस यहाँ पे बैठा दो, करना क्या है, एम है तो एम के लिए नाइन हुआ है, नाइन हो गया, ओ के लिए ग्यारह है और टी के लिए सात है और एच के लिए पाँच, ई के लिए दो और आर के लिए अठारह। तो इस प्रकार से आने वाला है नौ ग्यारह सात पाँच दो अठारह, यह दिया गया है ऑप्शन वन में। अगला प्रश्न, यह अंतिम प्रश्न है और अंतिम प्रश्न भी पूछा गया है मिसिंग नंबर से, और यहाँ पर किस प्रकार का पैटर्न यहाँ पे यूज किया है। देखिएगा इसमें क्या किया गया है। यहाँ पर, यहाँ पर ये सात हैं, देखो ये छः और तीन को यहाँ पर ऐड कर दिया गया तो यह नौ हो गया और नौ सात तिरसठ हो गया। ओके, उसी प्रकार से यहाँ पर तीन है, तेरह बारह को ऐड करेंगे तो पच्चीस हो गया और पच्चीस में तीन से गुना करने पे पचहत्तर हो गया। तो भाई यही काम यहाँ पे कर लो ना, अठारह चार बाईस हो गया, बाईस में दो से गुना किए तो यहाँ पे फोर्टी फोर हो गया, यानी कि फोर्टी फोर यहाँ पे तो फिलअप होने वाला है। क्या देखिएगा फोर्टी फोर दिया गया है ऑप्शन थ्री में। तो इस प्रकार से हम लोग इस सेट के सारे प्रश्न को डिस्कस कर लिए हैं। आपको किसी भी प्रश्न में हल्का सा भी डाउट हो या किसी प्रश्न से आपका ज़िंदगी सुनसान हो गया हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले सेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।